दोस्तों नमस्कार गांधी के इस साबरमती आश्रम में आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में हम देखेंगे इस साबरमती आश्रम को इस ब्लोग को पूरा देखें पूरी जानकरी आपको मिलने वाली है आईए शुरू करते हैं यह साबरमती आश्रम के बाहर का व्यूव है साबरमती आश्रम गांधी समार्क संग्राले गांधी आश्रम और यह में रोड और यह बच्चा यहां कुछ बेचने की खोशिश कर रहा है आई अंदर चलते हैं इसका टाइमिंग की बात करें यह सुबह साड़े आठ से साम को साड़े थे अफ़े तक हर रोज खुला रहता है और यह इसका में इंडरेंस है पूरा ब्लोग देखें आपको पूरी जानकरी इस आश्रम के बारे में मिलने वाली है यह पेड़ पंडिक जुहला नहरू ने दस मई 1963 को लगाया था यह देखे आप इसका पूरा हाइट हो गया है और यह गांधी जी यहां पर यह अलग-अलग भासाओं में गांधी आशरम साबर्मति आशरम का लिखा हुआ 1997-2070 साबर्मति आशरम यह क्या क्या है यहां पर गांधी आशरम साइड में नक्सा यहां पर भी रखा है यहां पुष्ट काले है लाइबरे में म्यूजियम संग्रहाले मोहन तु महत्मा यह पूरा यहां पर वर्णन दिया गया है मोहन से कैसे महत्मा बने हर चीज यहां विश्टार से दी गई है क्या है जांडी मार्च जांडी कुच का पुरा मार्पिया ये जांडी जी इन्विटेशन तो टेगोर पॉर्दाष सत्या प्रसाइद मार्च 1922 जांडी जांडी का वाल जांडी का जांडी की जीएं की सब्ताया उसासरगाएगागाद एक अदस वरत आश्रम की पत्र पत्रिकांडवारबाद के लिए गांदी जी के बिना साथ की अभुर्ति लेटर टू दर्बार गोपालदास टोम गांदी जन्वरी 25, 1926 लेपी साहित के लिए टूल आश्र गोपालदास टूल बहा है लेटर प्रम गांधी जी तो मेरा 1928 ये गांधी जी की हैंट राइटि ये गांधी जी ने लिखा आश्रम वासी दानी बहनवे दुदा भाई दापड़ा लक्षमी गहन मारुती शर्म गांधी रामजी भाई अबढ़िया अर्थ जी अबढ़िया भाई प्रत्ना कोरीश गॉरिशा ये गक्रत्ना कुरीशा भाईबढ़ सप्सेरी अच्छी आँ मारुती अबढ़ियोग halten अबढ़ियो प्रत्ना कुरीशा जब भुब अजे बड़ी जाते हैं हैं 1915 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 तक का है 15 साल का इसमें हिसाब किताब दे रखा है क्या क्या हुआ था वो चुजी थोड़ा फास्ट कराओं वीडियो का फी लगबड़ जाएगा वीडियो यह दिया आपको पढ़ना है तो इन्हें वीडियो रोग कि आप पढ़ सकते हैं यह सर्दार्थ पटेल का यहां कितु बड़ा सा गांधी हेरिटेज बोटन साबरमती आश्रम लेटरर रौंदी जी पूब जाएगश लेटरर सान आपको अन्ठ सुड़ा कि दित वांधी पूब जाएगाश भाया विएगाश जाएगाश लेटर भर मुहन तो चाद्लिया मार्ण अजया जो चाद्लिया में वहन गान्धी का ब्रज कर्चिन को बत्तर है झाल फड़ा है अधिया झाल आवेले हैं. झाल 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 यह यहाँ पर गांदी जी के स्टेच्वे लूद सर्टेट बना हुआ है वहाँ यहाँ बैट ते लोग पटू के स्टेच्वे के स्टेच्न ये इदर देखें तो ये सब्रबती नदी है आप ये सब्रबती नदी काफी बड़ी नदी है वर इस आसरम के किनारे पे ये आसरम बना हुए है और कफी चहल पर यहां रहती है कफी लोग आते हैं यहां पर देखने के लिए उपासना मंदिर यह वही पवित्र उपासना भूमी है जहां पर सत्याग्रे सर्मों के निवासी भाई बहन सुबह श्याम प्रापना करते थे इसी स्तान से गांजी जी ने अनेक धरम परवचन किये थे जिनके पवित्र दवने आज भी वातावन में गुशती सी पर्तित होती है और यही वह इस्तान है जो गांजी जी के कड़े आत्म प्रिक्षनों में सत्या ग्रैश्रम नाम के योग ठेरा था कि इसी का यह अंजी से इंगिले सुझाश्रम यह पूरा आश्रम इदर भी और यह देखें आँ कि यह सामने ब्रीज सुभास ब्रीज इसे बॉलते हैं जो इस नदी के किनारे के यह आश्रम बना हुआ है और एक तरफ यह ब्रीज है और आपको पक्सिया की आवाज यहां पर सुनाई दे रही होगी इन पेड़ों में वह सरे पक्सी तो दोस्तों इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं कैसा लगा अपना कमेंट जरूर करें यह जी चैनल पर नई है तो सब्सक्राइब कर दे अगले वीडियो में फिर आपसे मिलेंगे तब तक आप अपना और अपनों का ध्यान रखें जै हिन जै भारत आपें पर अखेंगें का वार का जा कर दो तक